हेलो दोस्तों, welcome back to Shaun Tips. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nabhipuran की। Nabhipuran यानी कि Nabhi Basti, ये हमारे Ayurveda की बहुत ही पुरानी एंशिएंट वेल एस्टेब्लिश्ड एक प्रैक्टिस है जिसके अंदर नाभि, umbilicus या navel के अंदर oil massage की जाती है, oil लगाया, लगाया जाता है ताकि आपको कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स उसकी वजह से मिल सके। देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मोटी-मोटी बात मैं एक सिंपली बहुत ही क्लियरली आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं हुई है, और जब रिसर्च नहीं हुई है तो ये कहना तो मुश्किल है कि इसके बहुत सारे साइंटिफिक एविडेंस है कि जो फ़ायदे इसके क्लेम किए जाते हैं वो इससे फ़ायदे होते भी हैं या नहीं होते हैं। तो क्या इसका मतलब ये तो नहीं होना चाहिए कि अगर किसी पे रिसर्च नहीं हुई है तो हम उसको बिल्कुल बिल्कुल सिरे से ही नकार दें? क्या उसके अंदर कुछ ऐसी पॉजिटिव चीज़ें मिल सकती है हमको जो साइंटिफिक अवेलेबल एविडेंस हैं अभी हमारे पास, उनके साथ मैच करके मिक्स करके हम उस चीज़ को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएँ naabhipuran या navel में oil लगाने की प्रैक्टिस को। तो मैं आपको जितने भी एग्जिस्टिंग एविडेंसेस हैं, जितने भी चीज़ें अभी प्रूव्ड हैं जिस पे हम लोग काम करते भी हैं, उसके और साथ में और naabhipuran के जो बेनिफिट है उनके साथ मिक्स करने की कोशिश करूंगा, आपको बताने की कोशिश करूंगा, साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करूंगा कि जो naabhipuran के जो बेनिफिट्स होते हैं उनकी क्या पॉसिबल साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन हो सकती है। हो सकता है कि कुछ साल के बाद में naabhipuran में प्रैक्टिस हो और जो हमारा ये वीडियो है लोगों की निगाह में आए कि भैया हाँ, naabhipuran के जो एविडेंसेज है वो इस तरीके से रिलेट किए जा सकते हैं। तो हम इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Nabhipuran पे इतना फोकस क्यों है? क्योंकि naabhipuran का मतलब सिंपल इतना है कि जो हमारी navel है, umbilicus है, क्योंकि उसी के ज़रिए तो बच्चा अपनी माँ से जुड़ा होता है, वो हमारी एनर्जी का फोकल सेंटर होता है और वहीं से हमारी पूरी बॉडी एनर्जाइज होती है एज पर Ayurveda. और जब उसी पे oil की massage की जाती है या oil लगाया जाता है तो आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं। तो जब इसके हेल्थ एस्टेब्लिश्ड जो हेल्थ बेनिफिट्स के क्लेम किए जाते हैं उनमें सबसे पहले आता है कि आपके digestion की प्रॉब्लम जो है वो इम्प्रूव होती है। अगर आपको constipation की प्रॉब्लम है, digestion की प्रॉब्लम है, खाना सही से हज़म नहीं होता है, तो आपके लिए naabhipuran काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। फिर आता है कि आपको जो anxiety है या स्ट्रेस की प्रॉब्लम है उसके अंदर naabhipuran काफ़ी हेल्पफुल होता है, आपका anxiety और स्ट्रेस कम करता है। तीसरी बात आती है menstrual cramp, यानी कि मा-, माहवारी के टाइम पे जो क्रैम्प आते हैं उसको हील करने में, उसको सही करने में आपकी हेल्प करता है। और चौथी बात यह है कि आपकी sleep quality, आपकी नींद की क्वालिटी आपको ये काफ़ी अच्छी करता है, काफ़ी बेहतर करता है। और पांचवी बात ये कि ये आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को इम्प्रूव करता है, बढ़ाता है। आप, मैंने आपको पांच चीज़ें बताई, अब मैं इन पांच चीज़ों के साथ में रिलेट करने की कोशिश करूँगा। तो जो दो चीज़ें जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो सारी पांच चीज़ों का एक्सप्लेनेशन करेगी और जिनके एविडेंस भी है। नंबर वन, कि जो नींद की बात है, जो स्ट्रेस की बात है, anxiety की बात है और इन्फ्लेमेशन की बात है, इन सब का एक बेटर एक्सप्लेनेशन ये है कि अगर हमारी बॉडी में कॉर्टिसोल का लेवल या कॉर्टिसोन का लेवल, कॉर्टिसोल का लेवल बढ़ेगा तो हमें स्ट्रेस भी होगा, anxiety भी होगा, हमें डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ सकती है, हमारी इम्यूनिटी भी कंप्रोमाइज़ होगी, हमारा digestion भी कंप्रोमाइज़ होगा और नींद तो सबसे पहले कंप्रोमाइज़ होती है जब कॉर्टिसोन का लेवल जो है हमारी बॉडी में फ्लक्चुएट करता रहता है स्ट्रेस की वजह से, या और भी कई प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से कॉर्टिसोन का लेवल बढ़ता है या ऊपर नीचे जब, जब होता है। सो, जब भी navel में अंदर oil लगाया जाएगा तो पहली बात तो ये है कि ज़्यादातर ये प्रैक्टिस करी जाती है कि कोई और आपके navel में ये oil लगाए। कई बार warm oil लगाते हैं, कई अलग अलग तरह की प्रैक्टिस है इसके अंदर, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो क्या होता है, कोई दूसरा बंदा लगाता है आपका, मतलब कि मेंस्ट्रुएशन में अगर के टाइम पे क्रैम्प हो रहा है तो हस्बैंड ने लगा दिया या बेटी ने लगा दिया, फॉर that matter बेटे ने ही लगा दिया, तो आपको कोई दूसरा बंदा ये oil लगाता है तो आपको एक केयरिंग की फीलिंग आती है, आप स्ट्रेस से थोड़े से रिलीव्ड फील होते हो, आपको anxiety थोड़ी कम होती है और रिलैक्सेशन फील होती है, मसल रिलैक्सेशन फील होती है, क्योंकि क्रैम्प में तो मसल का जो है वो कंट्रैक्शन ही तो ज़्यादा हो रहा होता है। और जब ये मसल रिलैक्सेशन फील होता है और इसकी वजह से जो आपको anxiety कम होती है वो इसलिए होती है क्योंकि जब आपको बहुत सूदिंग फील होता है, बहुत ही केयरिंग फील होता है, तो आपकी बॉडी का कॉर्टिसोन लेवल भी नीचे की तरफ आता है। ये कुछ वैसा ही है जब आप अपने बाल कटवाने के लिए जाते हो, मैं तो अब क्या ही जाऊँगा, मैं तो उसको बोलता हूँ थोड़ा सेट करो कि मतलब मेरे बाल काटते समय वो हेयर ड्रेसर बोलता है कि कैसे करना है, तो मैं कहूँगा कि आपका टैलेंट इसी में है कि आप मेरे कितने बाल बचा पाते हो। तो चलिए ये तो मजाक की बात है। तो जब भी आप जाते हो और लोग बोलते हैं कि massage कर दो, तो massage करते समय आपको नींद आने लग जाती है। वो क्यों आती है? क्योंकि आपका स्ट्रेस लेवल कम होता है, कॉर्टिसोन का लेवल कम होता है, आप रिलैक्स फील करते हो। और जब रिलैक्स फील करते हो तो आपकी बॉडी में पेन भी कम होता है, आप ज़्यादा अच्छा फील करते हो, आपका मूड भी एलिवेट होता है, anxiety भी ख़त्म होती है, स्ट्रेस भी कम होता है। So this is the one explanation. Second explanation इसकी ये है कि जब भी हम लोग बात करते हैं कि जो digestion की बात करते हैं या फिर आपकी जो इम्यूनिटी की बात करते हैं, तो जब आपका कॉर्टिसोल लेवल नीचे आ रहा होता है, जब आपको रिलैक्सेशन फील हो रही होती है, तो आपकी इम्यूनिटी अपने आप ही बूस्ट होती है, वो ऑटोमेटिक मैकेनिज्म है। अब जब दो मैंने बातें बताई है, इसको कुछ इस तरीके से भी ले सकते हैं कि अगर यही massage आपके हेड में भी की जाए या आपके शोल्डर में भी की जाए तो हो सकता है कि आपको सेम टाइप के बेनिफिट उसमें भी मिले जो आपके Nabhi जो oil लगाने से मिलते हैं, उसके वही सेम बेनिफिट आपको बॉडी के दूसरे हिस्से में भी massage करने से आपको मिले। मैं इसको इस तरह से समझता हूँ कि जब हमारे पूर्वजों ने एंशिएंट इंडिया में, हमारे Ayurveda में जब इस चीज़ को एक्सप्लेन किया होगा, तो एक ही बात हो सकता है कि लोगों ने, मतलब हमारे जो पूर्वजों ने इस बात को रिलेट किया होगा, जो आयुर्वेदिक जो एक्सपर्ट रहे होंगे कि अगर इसी oil को कोई घर में कोई और या कोई फैमिली मेम्बर या फ्रेंड लगाएगा तो शायद उसको ज़्यादा रिलैक्सेशन फील होगी, इसके ज़्यादा बेनिफिट होंगे। तो मैं इस चीज़ को एज ए डॉक्टर इसको इस तरीके से रिलेट करता हूँ। मैं इसके बिल्कुल फेवर में नहीं हूँ कि ये कहे कि नहीं ये सब चीज़ें फालतू की बात है, नहीं, मैं उसके साइंटिफिक और साइंस के साथ में जोड़ के देखता हूँ तो मुझे इसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट नज़र आते हैं अगर आपको उसको सही तरीके से और हेल्दी तरीके से करें। तो थैंक यू सो मच, मुझे बस इस वीडियो में इतना ही कहना था।